हेलो गई स्वागत है उसके एक और नहीं वीडियो में आज मैं आपको पुड़े बारे में बताने जा रहो हूँ मैं ऐसा क्या हुआ मैं वीडियो बना खैसे रहो मुझे नहीं बता बटा आप तक ये बात पहुचारी जरूरी थी मैं बचूगा के नहीं मुझे ये भी नहीं बता है क्योंकि मेरे सब बहुत बुरा हुआ है इस वीडियो को पंजाब, पुलिस, केजरीवाल, मौधी सरकार हर जगा टुटर पे जरूर शेर करना है ताकि जल्दी से जल्दी आक्शन लिया जाए जिलो ने मेरे साथ ऐसा किया है आपको बता होगा थोड़े दिन पहले मैंने एक पॉपलैटी के उपर एक वीडियो मनाई थी पॉपलैटी में क्या चीज़े चल रही है और मैंने फैक्ट रखे थे जो रखने थे और उस वीडियो से किसी को बुरा लग गया टीक है मैंने किसी को गाली नहीं दी किसी को फालतो नहीं बोला मैंने सिरफ फैक्ट रखे थे ए ना वो किसी को बुरा लग गया उसन mascMA फोन किया जिसका दाकु डाकु ने मुझे फोन किया मैं सांस में ने ले ले पा रहूँ देख लो मेरे नाथ के पूरी हड़ियां तूट गई है यहां सरजरी हुई है मेरे आख के अंदर चोट लगी है मेरे हाथ के हड़िय तूट गई है मेरे पीट में बहुत चोट लगी है मेरे पैर के हड़िय तूट गई है मैं किस तरीके से वीडियो मना रहा हूँ आप तक पहुंचा रहा हूं मुझे रही पता बट आप सभी अगर सपोर्ट करोगे तो मुझे इंसाब चुरूर मिलेगा मैंने पॉप लैटिक उपर वीडियो मनाई थी डाकू को बूरा लगा डाकू ने मेरा नुम्बर कहीं से निकलवा के मुझे फोन किया और मुझे गालिया देने लग गया फोन पे और मैंने उससे बोला भाई क्या चाते हो तो उसने बोला मैंने तिरसे मिलना है तो मुझे अपने एड्रेस दे फिर उसने काफी सारे बंदों से मेरा अड्रस निकलवाने की कोशिश की एंड मेरा अड्रस निकलवाया एंड उसके बाद उसने किया कि आप मुझे नहीं बता बट आज परसो की बात बता रहो परसो डाकू ने मुझे धंगी दी थी आज मेरे घर पे सुबह छे वजे मैं सो रहा था कोई गेट खट खट आता है मम्मी गेट पे जाते है मम्मी पूछते कौन तो वो बोलते पारस से मिल ला है तो मम्मी वो लगा चलो कोई दोस्त होगा मम्मी ने गेट खोल दिया उन सब के पास हतियार थे लोहे की रोड थी और आठ बंदे आये वो सीधा मेरे कमरे में आये मेरी मम्मी को धक्का मार के उन्होंने गिरा दिया और वो मुझे पागलों की तरह मारने लग गए मैं उठा मै मुझे मेरे हाथ की हड़ी मेरे पैर की हड़ी मेरे नाक की हड़ी मरे श्रीर में इतने सारे जखब हो गए हैं बहुत मुझग लगा आप तक यह बात पहूचा रहा हूँ मुझे आप सभी के सपोर्ट की जरूरत है जितने चैनल ए ड्यूजवाले सब को यह वीज़ टैग क उनका कोई अच्छा रिस्पोंस नहीं आया वो बोलते कि हम कर रहे हैं तैकी कत कर रहे हैं बट कोई मेरा हाल चल पूछने नहीं कुछ भी अपडेट नहीं है तो मैं हाज जोड के आप सभी से रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप अगर चाहोगे तो मुझे जरूर इंसाफ मिलेगा एंड जो आठ बंते मुझे मारने आये थे वो गाड़ी पे आये थे दो बाइक थी एक एक्टिवा थी एंड सब के पास हत्यार थे जो मुझे बचाने आ रहा था उसको भी भगा रहे थे ब बहुत ज्यादा चोटे लगी हैं सांस भी नहीं ले पा रहा हूं मुझे सांस ले रहा हूं कुछ खानी पा रहा हूं एंड बहुत ज्यादा सीरेस कंडिशन है और अभी वो दोबारा भी हमला कर सकते हैं डो आइडिया बट अभी मैं अपने इस वाले घर से कहीं और शिफ् बट आपके प्यार और सपोर्ट की बहुत जरूरत है इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करो हर नहीं उस चैनल पर हर बंदे के पास ये वीडियो जानी चाहिए ताकि मुझे मेरे को वो मिले क्या कहते हैं उसे इंसाफ मिले प्लीस इतना काम आप कर सकते हो सब को ब